नमस्कार में अरुणी शम्मा विज्ञानिक डी मौसम विज्ञान केंद भफादों में अरिक्तम तापमान दमोहां और शिप्पूरी में 44.0 टीकमगाड़ों और निवारी में 43.5 गुना और सागर में 43.2 और चतरपूर में 43.1 डिग्री सेल्शियस रिकॉर्ड किया गया अर में रिपोर्ट नहीं होगा है इस तरह से पहले 24 गंटों के बारे में बात करेंगे तो मद्य प्रदेश में बाहर वाले में सबसे अधिक लेंफॉर्ड 4.0 mm और विदीशा में 2.7 विद हेल स्टार्म अर्थात ओला विश्टी के साथ दज की गई इस तरह कार्वान में 2.0 mm रिपोर्ड को दर्च किया गया है इस मद्य प्रदेश में देखेंगे तो छिंद्वारा में 9.4 अनुपूर में 7.0 और वाला वार में 5.4 mm रिपोर्ड को पिछले 24 गंटों में दर्च किया गया है मांसूं की यता मांसूं के बारे में बात करेंगे तो मांसूं की जो स्तिती है वो यता स्तिती बनी हुई है अर्थात पीछले 24 गंटों में अब इसमें कोई प्रोग्रस नहीं हुई है लेकिन आगे आने वाले 3-4 दिनों के दुरान मद्य अरब सागर के कुछ और हिस्सों म माहराच के कुछ और हिसों में मूंबई समेर और तेलेंगान तट यह आंधरप्रदेश के से floss हिसों में दस्छिन उड़ी सब्सक्राक और बाकि ऐस्तिन मंगार की खाड़ी कि अगए बढ़ने की संभावना अनुपूल निची बनी हुई है आज की सिनॉप्टिक सिटूइशन के बारे में बाहर करेंगे तो वेस्टर्ण डिस्टर्बेंस 5.8 km के उपर जो अपर वेस्ट इस है उसके अंदर 68.8 डिग्री इस्ट और नॉर्थ और 30 डिग्री लेक्टिटूट के उपर बना हुआ है उसी तरह से जो साइक्लॉनिक आज वो पॉइंट 9 किलोमेटर अबव में दी सेवर्ज लुग पर देखा जा सकता है तो जो लाइट येलो कलर लाइट जिले दीख रहे हैं उसके अलग तलग स्थानों पर वर्शा दच की जाएगी तकि जो डार ग्रीन कलर हैं जैसे इंडर खार्वन और खानवा के अंद 50-60 किलोमेटर और साथ में ओला व्रिष्टी होने के भी चांस हैं बाकी जिलो में येलो येलो कलर दिया गया है वहां पे थंडर स्टॉर्म लाइट्नी और गस्टी विंड विट 40-50 किलोमेटर होने की जो है कल संभावना बनी रहेगी साथ ही निवारी और चतर को जिसे जि जो बढ़ेगी और बढ़वानी खार्वन खंडवा वैतुल और गुरहान पूर्किया अंदर जिलो के अंदर कुछ तानों के वर्षा होगी बाकि जो आप लाइट विंड कलर के जो देख रहे हैं जिले उसके अंदर अलग तलक सानों पे जो है वो वर्षा दज होने की पर रस्ता केड़ चलन रेगी आशंका है और सती है वह संब्रकोब नौट को तरिक को चलन बढ़ा बढ़ेगा और वह बाकी जिलो जैसे सफना रेवा मकावमन सिद्वियो सिंग लोली में बढ़कर 45 ढबर रहें की संभावना बनी हुई है